क्या करना नहीं चाहिए। अगर हो सकता तो उस दिन करा लो या फिर नोज़ल से पानी नहीं मारने का। बाबा नया दिन नई शुरुआत नई कहानी और नया सीख। Welcome to mind your channel adoholic vlogs. चेहरा थोड़ा थोड़ा सा उतरा हुआ है क्योंकि क्या है, आज पहला सोमवार है श्रावण का, उपवास कड़क चालू है, तो इसीलिए थोड़ा मुंह भी डिहाइड्रेट हो गया। उसको सब टॉपिक को साइड में रखते हैं, वीडियो डेली डालना ज़रूरी है, तो इसलिए गाड़ी वॉशिंग करवाने के लिए जा रहा और आपको कुछ tips ऐसे बताऊंगा longride से आने के बाद जो जो चीज़ें करना आवश्यक है और क्या करना नहीं चाहिए, दोनों चीज़ बताऊंगा। अभी अभी तो हेलमेट पहन के नहीं जा रहा हूँ, इधर ही है। पहले वॉशिंग वॉशिंग करवा लूँगा, फिर आपको बताऊंगा important tips and tricks to do after a long ride. मिले फिर उधर ही हेलमेट पे मिलते हैं, सॉरी बाय बाय भाई। बाबा प्लान तो मोटो व्लॉग करने का था, पर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं था वो भारी भरकम पाँच किलो का हेलमेट पहन के इधर तक आके वो सब करने का। पहली फास्टिंग चल रहा है तो उसको कैंसिल किया, फिर से वही जगह पे आ गए। कल जहाँ थे आज भी वहीं है। <laughs> सॉरी। तो आपको बताने वाला था tips, आ, क्या बोलते हैं, लॉन्ग टूर पे जाके आते हो तो क्या क्या करने का। अगर पहल, पहला सबसे पहला बात तो है, आप लॉन्ग टूर से आ, आए, कोई भी कैसा भी टेरेन हो, आप ऑफ रोडिंग कर रहे हो, हाईवे सिटी हाईवे से आओ, कैसे भी आओ, धूल मिट्टी बहुत रहता गाड़ी पे। तो पहला चीज़ आने के बाद जिस दिन आए, अगर हो सकता तो उस दिन करा लो या फिर अगले दिन वॉशिंग ज़रूर करा लेना, क्योंकि क्या है यहाँ वहाँ मिट्टी फंसा हुआ रहता है। आपको बताता हूँ वॉशिंग भी एग्जैक्ट कौन सा कौन सा जगह उसको बोलने का साफ़ करने को, नहीं तो वो जम गया ना उधर ही मिट्टी, अलग मगजमारी है। तो मेरा तो हो गया वॉशिंग, आपको बताता हूँ क्या क्या सीन है। देखो वॉशिंग तो हो गया, चकाचक बन चुका है गाड़ी। पहला आप वॉशिंग को दोगे ना, उसको बोलना जो जो संधियां हैं पहले उसमें पानी मारे, इधर एग्जॉस्ट के पास, यहाँ वहाँ नट बोल्ट के पास। ये तो मेरा इसीलिए जम के ये कलर बन गया, देखो पूरा रस्टी रस्टी सा कलर दिखता है। तो इधर पहले बोलो पानी मारने, फिर जो है आप ये डिस्क, डिस्क का जो ये पैड रहता है ना, रबर, क्या बोलते हैं, ब्रेक कैलिपर्स, ब्रेक कैलिपर तो इसको बोलते हैं, ये ब्रेक पैड्स, ब्रेक पैड्स के इधर बीच बीच में सब आ, पानी अच्छे से प्रेशर से मारे, नहीं तो ये देखो मेरा पूरा मिट्टी फंसा हुआ था, पूरे कैसे स्क्रैचेस लाइंस पड़े, देखो वो चू चू आवाज़ आ रहा था ना, उसका ही था। सामने का और पीछे का दोनों बोलना अच्छे से क्या है पानी मार के साफ करे। और बाद में पानी मार के पूरा साफ वाफ गाड़ी साफ होने के बाद आप जो है हो सकता है तो लूबिंग करवा लो। लूबिंग मतलब पूरा वो चेन लूब नहीं, नॉर्मल लूबिंग। इसके, इसके अंदर ऑयल छोड़ते हैं, दोनों क्लच और ब्रेक के पास ऑयल छोड़ते हैं, स्टैंड के पास, सेंटर स्टैंड के पास, और उनको पता है कहाँ कहाँ मेन ऑयल डालना है, तो वहाँ वहाँ ऑयल डलवा लो।
उसके बाद आता है मेन काम चेन स्प्रॉकेट का। चेन स्प्रॉकेट खोल के ज़रूर क्लीन करवा लेना, मैं भी क्लीन करवाया। अगर हो सकता है तो डीजल वॉश करवा लेना आप। डीजल वॉशिंग में वो लोग सब कर देंगे, डीजल चेन पे छोड़ेंगे और चेन क्लीन कर देंगे। चेन जैसे ही क्लीन हो जाए, घर जाते ही पहला काम लूब मारो। अगर लूब नहीं करोगे उस पर मिट्टी फंस गया, फिर मिट्टी फंसने के बाद लूब किए तो वो अलग स्कैम है। इधर और फिर इधर भी शॉकअप के आसपास भी पानी क्या है प्रेशर से मारने बोलो। बस इधर एक ही जगह ऐसा है जहाँ डायरेक्ट नोज़ल से पानी नहीं मारने का। ये रेडिएटर ग्रिल जो दिख रहा है ना, इस पर डायरेक्ट पानी मारोगे तो इसके बीच में गैप आ जाएगा और रेडिएटर हो सकता है ख़राब होने के चांसेस हो। इतना सब ज़रूर करवाना अगर लॉन्ग टूर से आए हो तो। और अगर लॉन्ग टूर से आने के बाद अगर आपको हो सकता है तो एक छोटा जनरल चेकअप करा लेना। अगर आपका टूर राइड जो है थाउजेंड किलोमीटर्स के ऊपर है तो एक जनरल चेकअप करा लेना, क्योंकि मेरे में भी गैस किट का कुछ प्रॉब्लम आ गया। साइलेंसर एग्जॉस्ट पाइप में गैस किट रहता है, छोटा सा रिंग रहता है, ओ रिंग। तो कुछ स्टार्ट करता हूँ ना गाड़ी तो अलग सा साउंड आ रहा है, आपको साउंड एक बार सुना देता हूँ। स्टार्टिंग में जो फस फस बोल के साउंड आ रहा है ना, वो गैस किट का ही, वो गैस किट बोले तो एग्जॉस्ट पाइप का ओ रिंग का ही साउंड है वो वो जल जाता है। नॉर्मली तीन चार हज़ार किलोमीटर के बाद जल जाता है। मैं लास्ट टाइम bangalore जाते समय बदलवाया था उसको, उससे बहुत पहले बदलवाया था, अब फिर बदलवाना पड़ेगा। ये सब छोटे मोटे चीज़ें हैं देख लेने का। अगर आपको हो सकता है तो बोला ना जनरल चेकअप में वो लोग सभी टेस्ट चेक कर लेते हैं। वैसा अगर आप service करके ही राइड पे गए हो तो कोई ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं बिना service के गए हो, मोस्टली सब लोग तो service करा के जाते हैं, फिर भी बिना service के गए हो तो ये सब क्या है थोड़ा ध्यान में रख के चलो। और हो सकता है तो स्पार्क प्लग क्लीन करो टाइम टू टाइम, क्योंकि स्पार्क प्लग में भी कार्बन जम जाता है। और कार्बोरेटर कार्बोरेटर तो आजकल हर गाड़ी का नहीं खोल सकते हैं, पर कार्बोरेटर आप अगर खोल के चेक कर सकते हो तो कर लो, अगर नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं। ये सब छोटे मोटे tips है, ये सब मेंटेन करोगे तो गाड़ी जो है अच्छे कंडीशन में रहेगा। लास्ट टाइम मैं चेकअप करा, वो बोला तुम चेन का मेंटेन नहीं करते हो। मैं बोला भाई 500-500 किलोमीटर पे अगर हो सकता तो रुका के चेन लूप मारता। ऐसे आदमी को बोल रहा हूँ तो आप चेन मेंटेन नहीं कर रहे हो। चेन मेरा ढीला पड़ गया या स्प्रॉकेट में ही कुछ प्रॉब्लम आया, स्प्रॉकेट शायद हो सकता है बदलना पड़े, वो भी दो ढाई हज़ार का स्प्रॉकेट आता है। वो सब चेन का मेंटेनेंस नहीं करते ना, बहुत ज़्यादा रफ चलाते हैं गाड़ी, वही धूल मिट्टी फंस फंस के उस स्प्रॉकेट के जो स्पोक्स रहते हैं उसमें तो कभी कभी वो टेढ़ा हो गया ना, वो बहुत मुश्किल है, चेन उतार देगा, फिर टायर से चेन ही उतर जाएगा। वो सब मगजमारी नहीं होना है, गाड़ी आपको मेंटेन करके रखना है। ये longride में जो है ना, यहाँ वहाँ अगर फंस गया गाड़ी, जैसे मेरा लास्ट टाइम क्लच केबल का हुआ तो वो फंसाना बहुत दिक्कत दे देगा। मेरा तो अच्छा है, पेट्रोल पंप पे रुका था रात को, उधर ही स्टे करने का ये था। अगर कहीं हाईवे पे बंद पड़ गया तो लोग पैनिक कर जाते हैं। सोलो राइड्स में मोस्टली दिक्कत बहुत सारा आता है।
अभी यहीं पे आए, आज मोस्टली हो सकता है आज वीडियो ना आए, हो सकता है, कोई भरोसा नहीं है। अगर घर जाके थोड़ा बहुत एनर्जी रहेगा तो एडिट करके डाल दूंगा, ऐसा कोई दिक्कत का बात नहीं है। अगर नहीं रहेगा तो आज का एक दिन छोड़ दो, कल आएगा, कोई बात नहीं। कल से ट्राई करूँगा कि कंसिस्टेंट रहूँ, कोई दिन गैप ना आए। तो हो गया बाबा आज के लिए बहुत बहुत छोटा वीडियो, कुछ कर नहीं सकता, मेरा भी हालत समझो, समझ सकते हो तो। तो मिलेंगे बाबा अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, live life in peace, peace out, Har Har Mahadev.